हेलो स्टूरेंट्स आप हम स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट वीडियो देडिस आप चैप्टर साउंड तो देखो बेटा साउंड के बारे में मैं आपको जनरल इंस्ट्रक्शन दे चुकी हूँ अपनी पहले वाली वीडियो के अंदर अब इसमें सबसे पहले बीच के तॉपिक करते हैं उससे पहले मैं आपको एयर के बारे में बता रही हूँ कि एयर से हम कैसे सुनते हैं ठीक है कॉन-कॉन से पार्ट्स है जो किस तरीके से वाइपरेट हो रह रहा है वाइबरेशन ये कैसे हमारे ब्न के अंदर चाके हम किसी साउंड को आडिबल हो पाती है वो sound हमें, कैसे उस sound की जो भी word बोला है, वो हम एक-एक word सुन पाते हैं तो देखो सबसे पहले मैं आपको बताती है बटा, यह जो हमारा ear का डाइगराम से ले लेते हैं, यहाँ पे देखो यह ear का डाइगराम है आपको easily clear हो रखा होगा तो ear के डाइगराम को एक और दिखाती हूँ मैं आपको इसको थ्री पार्ट्स में हमने डिवाइड कर रखा है कौन से थ्री पार्ट्स है बटा यह है outer कौन सा है, outer यह outer ear फिर यहाँ से यह क्या हो गया हमारा middle और यह वाला जो last वाला यह बटा कौन सा हो गया यह वाला जो है यह हो गया हमारा inner, तो ear को थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दिया outer, middle और inner पार्ट्स में तो देखो स्ट्वेंट्स, यहाँ पे sound waves enter here sound waves कहां से enter होती है यह हमारे outer ear से यह कौन सा हो गया हमारा outer ear, यहां से sound waves कहां होती है enter करती है, ठीक है तो sound waves कहां से enter हो स्ट्वेंट्स, यह outer ear से आपको समझ आगया होगा अब देखो स्ट्वेंट्स यहां से यह जो shape है इसकी outer ear की, यह कैसे दे रखिया funnel की तरह जैसे आपने देखा होगा oil जो आप किसी चीज को छानते हो जैसे oil डालते हैं किसी चीज के अंदर तो वो एक funnel यूज करते हैं कुम्पी से जिसको बोलते हैं, that is called funnel ठीक है, तो यह funnel की तरह shape है, ऐसे यह बाहर की shape होगी फिर देखो ऐसे आती है यह shape ऐसे funnel की तरह shape होगी जब sound यह एंटर करते हैं, तो sound किस में आ रही है बेटा waves की रूप में आ रही है sound यह waves को बोलते हैं longitudinal waves क्या बोलते हैं इनको longitudinal g-i-t-u-d-i-n-a-l longitudinal waves तो sound जो travel करती है that is longitudinal waves में travel so longitudinal waves अब देखो बेटा यह जो longitudinal waves होते है तो पूछ ले sound travels in what is the name of the sound waves that is longitudinal अब देखो ऐसे ही light travel करती है वो होती है transverse waves यह longitudinal waves हो गई और वो transverse waves होती है जिसमें light travel होती है उन waves को बोलते हैं अब देखो जब यह sound waves जिनको हम longitudinal waves बोलते हैं यह outer funnel shape से कहां आगई अब यह canal के अंदर आगई बेटा canal कौन सा हो गया यह बोलते है canal जिसके end में क्या है ear drum जिसके end में क्या stretch thin membrane है जो stretch यह thin membrane होगी नि stretch tightly इस thin membrane को बोलते है ear drum अब देखो इसका यहाँ ear drum से अगर मैं यहाँ पर एक activity बता हूँ तो उसको सुनो माल लो आपके पास यह box ऐसे कोई plastic box भी हो सकता है या फिर कोई steel tin can भी हो सकता है plastic can ले लो या tin can box की तरह डिबास आएसे जिसके अंदर हम कुछ चोटे से यह लगा लो आप में जिसमें soft डाल के रखर के यह इस तरह के से होते हैं चोटे डिब बे से kitchen के अंदर अब इसको उपर वाले हिस्से को काटके वेटा यहाँ पर आपने बैलोन का ऐसे membran से इसके उपर लगा दी और इसको बान दी अच्छी तरह के से और नीचे से इसको open करके यहाँ से आप जोर से कुछ बोलना है और यहाँ पर आप क्या है दो तीन कुछ seeds रख लो जैसे आपने wheat रख दिये या आपने चने रख दिये इसके उपर आप यहाँ जोर से बोलो इस ear drum के अंदर जब आप जोर से बोलोगे ना students तो आप देखोगे कि जो यह wheat यह सब रख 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 रहे है यह उपर के तरफ उचल रहे है vibrations हो रही है इनमे जैसे आपने बोल दिया word hooray यहाँ से आपने क्या बोला word hooray जो आपकी बुक के अंदर activity दे रख रख है figure 13.15 ठीक है so आप इसमें देखोगे तो जो grains होते है 4-5 grains जो हमने इस rubber band के उपर यहाँ पर रख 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 है यह stretch rubber stretch band जो हमने ले रखा है आप ballon का भी ले सकते हो कोई और band भी हो सकता है जो बिल्कूल ऐसे थोड़ा सा उसको आप stretchable जो हो चेक है तो उससे क्या होगो जब यहाँ से बोलो गया बैटा तो यह vibrations यह हुरे जैसी word यहाँ से बोलो गया तो यह sound waves जाएगी तो यह कैसे उपर रिच जैसे इसमें vibration होगी तो उसी तरीके से यह sound waves जब यहाँ पर travel करे हैं जो longitudinal waves में होगी तो यह vibration करेगा और जैसी यह vibration करेगा तो जो sound waves है वो कहाँ गई यह vibrations अंदर की तरफ जाएगी inner ear में पहुँच गी inner ear में देखो यह three bonds है कौन सी bonds है बटा inner ear में three bonds है three bonds को हम क्या बोलते हैं यह देखो one is hammer, anvil, styrum यह hammer, फिर anvil, फिर यह styrum दिख गया, hammer, anvil, फिर यह styrum अब यह three bonds है इन तीनों bonds के अंदर यह जो vibration है several times amplify हो जेगी मतलब several times यह vibrations बढ़ा देंगी यह जो vibration यह bonds इनकी moment जब होगी सबसे छोटी bonds कहते हैं कौन सी होती तो हमारे कान के अंदर यह वाली bonds है जिसको हम बोलते हैं styrum अब देखो बैटा जब यहाँ पे middle ear से यह vibrations कहां जाएगी inner के अंदर inner के अंदर गई तो यहाँ पे जो coquelia जिसको हम बोलते हैं राउंड शेप में ऐसे दिखा रुका है ने यह coquelia तो यहाँ पे एक liquid सा fruit भरा होता है तो यहाँ पे क्या होगा जब ही coquelia इस पूरे structure को से बोल रखा coquelia इसके अंदर क्या एक fruit सा भरा होता है अब यहाँ पे जो vibrations होगी ने वो signals में convert हो जाएगी किस में? signals में और यही signals कौन लेके जाएगा? ब्रेन के अंदर एक nerve लेके जाएगी जिसको हम बोलते है auditory nerves तो उन signals को जो vibrations हमारे पास आई थी यह vibrations को अब signals में convert कर दिया और यह signals कहा जाएगे? ब्रेन के अंदर और brain इन signals को जो हमने बोला है बटा ठीक है? brain में क्या गए? आप सोचो आपके word नहीं गए आप बोल रहे हो कि मुझे apple ला दो तो यह word apple आपके brain में नहीं गया ठीक है? क्या गए है? signals गए है so ear drums and vibration to the inner ear और यहाँ से signals कहा गए? brain में और brain में जब signals गए तो brain ने उन signals को interpret मतलब convert किसमें कर दिया? एक word के अंदर जो आपको समझ में आ रहा है कि उस next person ने आपको क्या बोला है? I hope it is clear तो यहाँ पे देखो इसी तरीके से यहाँ पे इस diagram के अंदर भी क्या हो गया? यह पीना जिसको हमने क्या बोल दिया? स्ट्वेंट्स आउटर इयर यह एर्ड्रम हो गया यहाँ पे और colorful diagram मैंने लगा दिया आपको clear हो जाएगा यह middle ear हो गया यहाँ पे यह और यह stitching tube जो ने यह क्या actual में? यह हमारे tube like structure है जो हमारे throat के अंदर आ रहे है throat में भी कहां पे जो voice box से थोड़ा उपर होता है pharynx ठीक है? यह voice box ऐसे बाहर के तरफ निकला होता है ने बटा? जो हमारा जैसे मैं आपको थोड़ा face बना के दिखा लेती हूँ ऐसे कर कि यह ओके तो यहाँ पे यह voice box गले के अंदर यहाँ पे ना voice box होता है उससे थोड़ा उपर वाला जो पार्ट होता है उसको बोलते है pharynx तो pharynx में आके यह tube open होती है तो जिसकों बोलते है station tube अब यहाँ पे यह सारा वही three bones हो गए यहाँ पे यह कोकेल यह जो दिख रहा है आपको और यह auditory nerves है जो signals को कहां लेके जा रही है brain में तो यही पूरा अब हम इसके discussion देख लेते हैं वीडियो में यह जो मैंने आपको समझा रखा है कैसे work कर रहा है तो funnel shape है outer ear की क्या collect कर रहा है वो sound को किस form में signals की form में waves की form में sound waves अब जो यह sound wave है pass कहां हो रही है ear canal से कहां तक पहुँच गई बेटा यह ear drum तक पहुँच गई अब यह ear drum को आप tympanum भी बोल सकते हो किसी-किसी book में tympanic membrane भी लिख देते है ear drum vibrates and produce vibration अब यह ear drum जो vibrate होगा मैंने कहा था था ने tin के उपर आप थोड़े से serials रख दो तो वो vibrations तो यह ear drum क्या होगा बैटा जब vibration vibrate होगा तो vibrations produce होगी अब vibrations कहां amplified होगी मतलब और ज़्यादा गुना बढ़ जाएगी three bones में middle hammer then anvil और last क्या होगा styric तो यह middle ear में हो अब जो middle ear है अब transmit करेगा sound waves to the inner waves sound waves को किसमे inner waves में पहुचा दिया inner में क्या होगा sound waves converted to electrical signals में convert हो जाएगा electrical signals में sound waves को sound waves को electrical signals में कौन convert करेगा that is coquillia okay and send to the brain through the auditory nerve auditory nerves brain में लेके जाएगी signals को और brain फिर उस signals को sound के अंदर कि हाँ यह word बोला यह चीज़ में बोली है वो चीज़ उसमें convert कर देगा and इस तरीके से हम we are able to hear I hope यह clear हो गया अगा topic आपको की हमारा hearing कि सो तरीके सो तरी यह कितना fast process है इस तरीके से हम sounds सुन पाते है यह पच्छी तरीके से इसका diagram को structure को देख लेना और आपको यह clear हो जाएगा I hope यह clear हो गया होगा अब मैं next video में next topic clear करेंगा So thank you students for watching my videos और आज का question जो हमारी ear के अंदर सबसे छोटी bones है what is the name of the smallest bones smallest bone present in the ear you can give your answer in my comment box so thank you students for watching my videos